नमस्कार दोस्तों धार्मितत्य में आपका स्वागत है दोस्तों भागवान शिव की महिमा अप्रमपार है उन्हें प्रसन्य करने के लिए किसी खास प्रियास या पूजापाड की जरुरत नहीं होती बलकि सची शदा और पूरे मन से किया गया प्रियास आपको भोलेनात की क्रिपा का पातर बना सकता है हमारे गरंतों में एक ऐसे ही कथा मिलती है जब एक भक्त के लिए भागवान शिव ने काल तक को भश्म कर दिया था तो आए जानते हैं उस कथा को विस्तार से पुराणिक कथा के अनुसार राजा श्वेत केतु जो कि भगवान शिव के परम भक्त थे उन्होंने काल को भी जेत लिया था राजा श्वेत केतु सदाचारी, सत्यवादी और धर्म के मार्ग पर चलने वाले शूर वीर और प्रजा पालक थे वो अतन्त ही निष्ठा और प्रेम भाव से प्रजा का पालन और श्रदा भाव से भगवान शिव की भक्ति करते थे उनके इस भक्ति भाव से भगवान शिव अतन्त प्रसन्न थे उनकी किरपा से श्वेत केतु के राज के लोग दुख, दरिद्रता, अकाल मृत्यु और महामारी से दूर थे एक दिन जब राजा श्वेत केतु का जिवनकाल समाप्थ होने को था और वो भोलेनात की अरातना में लीन थे तब चित्रगुप ने यमराज से कहा कि राजा श्वेत केतु की आयू अब पूरी हो चुकी है अब उनके प्राण हरने का समय आ गया है तब यमराज ने अपने दूतों को आगया दी कि वे जाएं और श्वेत केतु के प्राण हर लाएं यम दूत राजा श्वेत केतु के पास पहुंचे तो वो शिप मंदिर में थे दूत बाहर ही खड़े हो गए श्वेत केतु गहरे ध्यान में थे बहुत देर हो गई ना श्वेत केतु का ध्यान तूटा और ना ही दूत ही ले यम दूत बिना अपना काम किये वही खड़े रहे दूतों के आने में देरी होने के चलते यम राज स्वयम ही राजा श्वेतकेत्यू के प्राण हरने पहुचे लेकिन वहाँ उन्होंने देखा कि राजा श्वेतकेत्यू तो भगवान शिव की साधना में लीन है अब तो वो सोच में पड़ गए कि इनके प्राण कैसे हरें उन्होंने सोचा कि यह अभी पूरी तरह भगवान शिव की पूजा में डूबे हुए हैं इस इस्तिती में शिव पूजा का उलंगन नहीं किया जा सकता तब यमराज भी बाहर ही खड़े हो गए उदर जैसे ही काल को इसकी सूचना मिली तो उन्होंने दलवार निकाली और शिव मंदर में जागु से काल ने देखा कि राजा श्वेत केत्यू अभी भी भगवान शिव के लिंग सोरूप के सामने बैठे ध्यान मगन है जैसे ही काल ने राजा श्वेत केतु का सिर काटने के लिए तलबार उठाई तबे भगवान शिब ने तीसरा नेत्र खोल कर काल की ओर देखा भोलेनात का तीसरा नेत्र खोलते ही काल वही राजा श्वेत केतु के सामने जल कर भस्म हो गया थोड़ी देर बाद राजा श्वेत केतु का ध्यान तूटा उन्होंने अपनी आखे खोली तो राख में बदल चुके काल को देखा उन्हें चिंता हुई कि यह कौन है और क्या है श्वेत केतु ने भगवान शिप से पूछा हे बुलेनात यह किसकी राख है इसे किस ने और क्यों जलाया तब भगवान शिप ने बताया कि यह काल था जो कि तुम्हारे प्राण हरनी आया था राजा श्वेत केतु ने खहा कि हे महाकाल यह तो आपकी ही आग्या से तीनों लोकों में विचड़ता है इसे के भैस से तो लोग पुन्यकारे करती हैं किर्पिया आप इने अतिशीग्र जिवन्दान दे दें भगवान शिप की किर्पा से काल जी उठा और उसने उठते ही श्वेत केतु को अपने गले से लगा कर बोला हे राजा तुम जैसा तो तीनों लोकों में कोई नहीं है तुमने तो अजे काल को भी जीत लिया है काल और यम्राज ने श्वेत केतु से कहा कि ऐसे जातक जो भगवान शिव के परमभक्त है सच्चे मन और पूरी श्रदा से महाकाल की पूजा में लीन रहते हैं श्वेत केतु ने रंबे समय तक राज किया और फिर भगवान शिव की किर्पा पाकर उनमें ही बिलीन हो गए तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें शेयर करें और पीस सब्सक्राब करना ना भूलें तहन्यवाद